फ्रेंड रवी की फसल का सीजन खतम होने वाला है कटाई चालू हो चुकी है तो दोस्तों खेत पर आये हुए हैं यहां रेपर मसीन के दौरा देख सकते हैं कि यहां हमारे किसान भाई जो हैं यह फसलों की कटाई कर रहे हैं तो इस मसीन के दौरा जो है वो पूरा जो मतलब गेहूं कट करके और इस से दोस्तों मतलब उसका पूरा यह गुच्छा तयार हो जाता है याने कोई ज्यादा एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करना पड़ता है तो आप देख रहे हैं यह इतना जो गेहूं पूरे प्लाट में लगा हुआ हुआ है ठेतों में यहाँ पर यह रेपर मसीन के दौरा यहाँ पूरा जो है इस प्रकार से लाइन से यह कटते हुए है पूरा गेहूं जो है खटना होते जाता है तो आप लोग देखेंगे यह है रेपर में तरह बॉस्किन समय जो आगे से काट ते हुए यहों को जा रही ए और पूरा इनका जो है एकात्र करते हुए कि और आप देख रहा है यह मसीन जो है पूरा यह कटिंग करते हुए आज अगे बल रही है देख सकते हैं फ्रेंड यह किस प्रकार से यह पुरी कटिंग करते हुए यह मसीन आगे चल रही है यह अपरेटर थाप यह मसीन चला रहे होंगे इस प्रेंड दिनों के काम जो है घंटो में यह पूरे कम्प्रीट कर ले रहे हैं तो बहुत हानी हो गई है हमारे किसान भाईयों को आप लोग देख सकते हैं बहुत ज्यादा मतलब पहुलियत हो चुकी है इन मसीनों से खाय बोल दीजिए भईया तो आपका नाम बताएंगे भईया यह कमल शूर वंसी जी जो है यह रेपर मसीन के हैं और यह जो हसल है तो थोड़ा से आप हमारे दर्षकों के पास आ सकते हैं कुछ थोड़ा से जानकारी दे दीजिए भईया तो यह थोड़ा से क्या है इनकी मसीन को ब्रेक कर दिया है तो यह थोड़ा से कुछ यहां कर दिज़िए अंकल करते हैं तो यह थो जानकारी थी अभी हम लोग जा रहे थे रहे थे रास्ते में हमें यह यह प्रवासल कटाई का यह रेपर मसीन दिखी तो क्यों ना सोचे यह थोटी सी जानकारी आप तक फेयर की जाए तो यह तू अन्चु भाईया आपको यह मतलब यह जो चितने एकड़ में चितने घंटे लगते हैं इस मतुनी इसमें भाईया जैसे जाना जरुवत से जाता अधिक ना है धीरे अगर चला है तो भी एक घंटे में एक से सवा ए अगर बीच में कोई वैवधान ना है जैसे पत्थर या उबर खबर जमीन तो एक घंटे में यह एक से सवा एकर मतलब कटाई कर देते हैं इस मसीन के द्वारा तो इस ज्यानकारी के लिए यदू अन्ची भाईया धन्वाद एकड़ से हमारे दर्शकों को आई बोल दीजि यह छोटी से जानकारी थी मगर आप लोगों के लिए बहुत नौलेज भरी थी तो बस दोस्त मिलेंगे हम लोग एक नए व्लोग वीडियो के साथ ऐसे ही आपको नौलेजेवल इंफर्मेटिव व्लोग हम लेकर के आते रहेंगे टेक क्यार एंड बाई